नमस्कार में अप्रिया विहारी न्यूज में आपका स्वागत है चरे जानते हैं बॉलिवुट से जुड़ी आज की टॉप खबरों के बारे में सल्मान खान की जगे अब किसी नए अभिनेता की तलाश करेंगे संजय लीला भनसाली इंशाला करीब 20 साल के बाद एक बार फिर संजय लीला भनसाली अपने पसंदीदा हिरो सल्मान खान के साथ एक लव स्टोरी पर बेस्ट फिल्म बनाने जा रहे थे जुसका नाम है इन्शाह अल्ला भंसाली के इस फिल्म में सल्मान खान के साथ आलिया भट नजराने वारी थी लेकिन फिर सल्मान ने इस फिल्म को करने से इंकार कर दिया और ये फिल्म बंद हो गई हालाके इंशाह अल्ला के लिए भंसाली ने प्री प्रोडक्शन का काम शुरू कर दिया था लेकिन अचानक सल्मान का फिल्म करने से इंकार करने पर भंसाली ने इसे फिर कभी ना बनाने का फैसला किया और आलिया भट के साथ क्यांग्स्टर ज्रामा गंगुबाई कठियाव बारी शुरू कर दी थी शारुखान और जौन अब्राहिम बुर्ज खलीफा के अंदर शूट करेंगे पठान के आक्षिन फिल्म के रिए बॉलवर्ड के बाच्छा शारुखान इंदनों अपनी कमबाक आक्षिन थ्रिलर फिल्म पठान की शूटिंग में व्यस्त है सिधार् में चल रही खबरों के अनुसार शाहरुक और जौन दुबाई की सबसे उचे मारत बुर्ज खलीफा के अंदर आक्षिन सीन्स की शूटिंग करेंगे आयुश्मान खुराना के साथ डॉक्टर जी दिखेगी रकुल प्रीट सिंग पिश्रे साल दिसंबर में जंगली पिक्चर्स ने आयुश्मान खुराना के साथ अपनी दूसरी फिल्म डॉक्टर जी की घोश्टा की थी इस फिल्म का डाइरेक्शन अनुभूती कश्यप करने जा रही है यह खबर है कि इस फिल्म में आयुषमान खुराना के ओपजिट लीड रूल के लिए रकुलपृत सिंग को सेलेक्ट किया गया है इस फिल्म पहली बार रकुलपृत आयुषमान खुराना के साथ दिखाई देंगी राम नहीं रावन के रोल में नजराएंगे रितिक रोशन जो था अकपर में अकपर का किरदार निभाने वाले रितिक रोशन एक बार फिर से एतिहासिक किरदार निभाने जा रहे हैं मधु मंटेना की हाई बजट 3D फिल्म रामायन में रितिक रोशन के किरदार को लेकर सिती साफ होने लगी है पहले बताय चाह रहा था कि प्रभू श्री राम का किरदार रितिक निभाएंगे जबकि सीता मा का किरदार दिपिका पड को उन कर सकती है लेकिन अब खबर आ रही है कि रितिक फिल्म में भगवान राम का नहीं बलकि लंका पती रावन का किरदार निभाएंगे बेटी कृशना श्रॉफ ने बताया पिता जैकी श्रॉफ के बारे में अंसुनी बाते बॉलिवुट के वेटरन आक्टर जैकी श्रॉफ एक फरवरी को अपना 64 वा जन्म दिन मनाते देखे गए जैकी श्रॉफ की बेटी कृशना श्रॉफ ने अपने पिता के बारे में अपनी सोशल मीडिया पर कुछ खास बाते भी बताई है पिता के बेटर जैकी श्रॉफ के अंदर बहुत सी समान ताइए लेकिन उनके पिता की आदत का लोग काफी फायदा उठाते हैं अपने पिता के नकरात्मक आदतों के बारे में बात करते वे क्रिशना श्रॉफ ने आगे कहा कि उनकी कमजोरी बताना मुश्किल है अपनी बहन शमिता के गोरे रंग से चिड़ती थी शिल्पा शेटी, शिल्पा शेटी की बहन शमिता शेटी आज अपना 42 वा जन्न दिन मना रही है, शमिता ने साल 2000 में फिल्म महबते में बॉलिवुट डेब्यू किया था, इस फिल्म के लिए शमिता को बेस्ट डेब्यू आक्टर फीमेल का अबॉर्ड भी मिला था, साल 2002 में शमिता का आइटेम नंबर शरारा शरारा भी आया था, जिसने उन्हें रातो रात स्टार बना दिया, आपको जानकर हैरानी होगी कि शिल्पा शेटी बच्पन में शमिता से चुड़ती थी, शिल्पा ने एक इंटर्व विव्यू में कहा था कि मेरे पापा ने मुझे बताया था कि श्रमिता का रंग उनसे ज्यादा गोरा था, नागिन फेम मौनी रॉइ ने साड़ी लुक से चुराए फैन्स के दिल, बॉलिवूड अक्ट्रस मौनी रॉइ जो कि नागिन जो ऐसे सीरियल से अपना मुकाम हास हाई रहती है, अब एक बार फिर से मौनी रॉइ ने अपने नए अवदार से इंटेनेट का तापमान बढ़ाया है, उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरे श्यार की है, जिनमें वो साड़ी में नज़र आ रही है, सोनम ने साज़ा किया आनंद ने कब और कहा किया था शादी के लिए प्रपोस, बॉलिवुड आक्टरिस सोनम कपूर आए दिन सोशल मीडिया पर कुछ ना कुछ शेर जरूर काती रहती है, हाले में उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक तस्वीर शेर की है, जिसमें वो अपने पती के स नजर आ रही है, इस तस्वीर के खास बात ये है कि यह 4 साल पुरानी है और इससे भी ज्यादा खास बात ये है कि यह तस्वीर आनंद के शादी प्रपोसल के बाद लिगई है, सोनम कपूर ने इस पोस्ट में जिन हैश्टर का इस्तमाल किया है उसे देख कर लगता है कि आ आनंद ने अगस्त 2017 में लंदन में सोनम कपूर को प्रपोस किया था, हर लड़की के पसंद है सुनाक्षी सिनहा की ये कूल से लेकर क्लासी लुक, बॉले बड़ा भिनेतरी सुनाक्षी सिनहा आज कल सोशल मीडिया पर खूब तस्वीरे शेयर कर रही है, उनकी ये फोटोस काफी कूल है, इन फोटोस में वो काफी सिंपल आउटफिट में नजर आती है, सुनाक्षी का ये कूल लुक आपको भी जरूर देखना चाहिए और अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो अपने वाड्रोब में ऐसे कपड़े जरूर रखे, नियाज शर्मा ने का लुक फैन्स बोले जहर, नियाज शर्मा को कौन नहीं जानता, टीवी की ग्लामरस अक्ट्रिस हैं, उनकी फोटोस अकसर सोचल मीडिया पर धूम मचाती है, अक्ट्रिस का ग्लामरस लुक लोगों को खूब पसंद आता है, आजकल अक्ट्रिस इंडियन वियर में फ्लॉ प्रियांका चोपरा वाइरल हुई तस्वीर, बॉलिविड आक्रिस प्रियांका चोपरा हमेशा सुर्ख्यों में रहती हैं, लेकिन फिलहाल वो अपनी हाली में रिलीज हुई फिल्म दवाइट टाइगर को लेकर काफी चर्चा में है, फिल्म रिलीज होने के बार भी आक् पर इंस्टाग्राम के जर ये शेयर की है, प्रियांका सोशल मीडिया पर काफी आक्टिव रहती है, वो लगभग हमेशा अपनी कोई न कोई फोटो इंस्टाग्राम पर शेयर करती रहती है, राजमॉली और बोनी कपूर के फाइट में पीसमेकर बने अज्वे देवगर, बहुबली डारेक्टर, SS राजमॉली और फिल्म प्रिद्यूसर बोनी कपूर के बीच पिछले कुछ दनों से तलकी देखी जा रही है, आपको बता दे कि जब से राजमॉली ने अपकमिंग फिल्म RRR को रिलीस करने का अनाउंस किया है, उसके बाद से बोनी कपूर उनसे स यार नहीं हूँ, फिल्मों से इसले दूर हूँ करने हैं, मही प्रीटी जिंटा ने अभी तक खुद को गोल्डन स्क्रीन से दूर रख रखा है। फिल्म सूरे बंची को लेकर फैंस अब बेसबर हो रहे हैं, कभी इसे होली पर रिलीस करने की अववा सामने आती है, तो कभी गुड़ फ्राइटे पर। हालाकि अफसर फैंस चाते हैं कि फिल्म जल्द से जल्द रिलीस कर दी जाए। ब्लाक ड्रेस में ठा रही है कहर सारा लिखान जुसे देख फैंस दिवाने हो रहे हैं। अभिनेत्री सारा लिखान ने जब से अपने अभिने करीर की शुरुवात की है, वो दर्शकों की पहली पसंद बन गई है। सोशल मीडिया हो या फिल्म उन्हें काफी प्यार मिलता रहा है। जिन में वो ब्लाक कलर के ड्रेस में नजर आ रही हैं, जुसे देख फैंस दिवाने बन गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल को चिस प्रकार है। आपके नुसार बॉलिवूर्ट इंडरस्ट्री में अब तक की सबसे बहतरीन अदाकारा कौन रही है। अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के रिबस अतना ही। बॉलिवूर्ट की तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।